हेलो दोस्तों, चलो आज समझते हैं हमारे SOFTWARE के थ्रू आप कैसे स्टाफ की एंट्री कर पाएँगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टाफ लिखी है। यहाँ पे फोर नंबर पर है डिपार्टमेंट सेटअप, हमें फोर नंबर पर आना है। सबसे पहले हमें डिपार्टमेंट सेटअप कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑलरेडी बनाया हुआ है, फॉर एग्जाम्पल कुली, ड्राइवर, मिस्त्री, रेजा। तो इसी तरीके से अगर हमें और भी कुछ ऐड करना है हम कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमें अकाउंटेंट ऐड करनी है, यहाँ पे हमने ऐड किया अकाउंटेंट और इस तरीके से हमें ऐड कर लेना है। तो इसी तरीके से पहले हमें डिपार्टमेंट सेटअप कर लेनी है। और उसके बाद जितने भी हमारे स्टाफ हैं जो जिस डिपार्टमेंट या ग्रुप के अंदर जाते हैं उन्हें हमें ऐड कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं एक स्टाफ का नाम बना रही हूँ, सूर्य। डिपार्टमेंट सबसे इम्पॉर्टेंट है, ये कौन से डिपार्टमेंट के अंडर में आ रहे हैं। अभी यहाँ पे हमें उनका एक लेजर क्रिएट करना है, इसलिए एफ थ्री क्लिक करिए। यहाँ पर सूर्य, ये स्टाफ एडवांस एंड रिकवरी के ग्रुप में आएँगे। अगर पहले से कुछ बाकी है, अगर कुछ एडवांस हमने उनको दिया है तो हम यहाँ पे फाइव थाउजेंड डेबिट लिख सकते हैं और इस तरीके से ऐड कर लेंगे। सबसे इम्पॉर्टेंट है कि हम इनको वीकली पेमेंट कर रहे हैं या मंथली। अगर मंथली पेमेंट कर रहे हैं तो मंथली में ऐड कर लेना है। उनको जितना सैलरी हम पे करते हैं हमें यहाँ पे सैलरी लिख लेना है। आधार कार्ड की नंबर, एड्रेस और मोबाइल नंबर ये ऑप्शनल है, अगर हम चाहें तो लिख सकते हैं और इस तरीके से ऐड कर लेना है। उसके बाद जो डेली बेसिस पे अटेंडेंस रहेगी हमें यहाँ attendance entry में आनी है। आप देख सकते हैं ऑलरेडी यहाँ पे काफ़ी दिन की अटेंडेंस ली हुई है। बस उसी तरीके से हमें सेवन का, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं सेवन डेट की अटेंडेंस ले रही हूँ, यहाँ सेवन आ गया। देखिए यहाँ पे सारे ही स्टाफ के नाम आ गए। जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी मैंने सूर्य, अगर कोई नया हम ऐड कर रहे हैं हमें इस तरीके से फर्स्ट टाइम उन्हें ऐड करना होगा। ये प्रेजेंट है या एब्सेंट हमें लिखना है। आप नीचे देख सकते हैं इसकी नंबर बढ़ जाएगी इस तरीके से। यहाँ पे एक्चुअली देखिए तीन ऑप्शन है, प्रेजेंट, एब्सेंट और हाफ। अगर कोई पूरा दिन प्रेजेंट है तो हमें प्रेजेंट लिखना है। अगर किसी ने हाफ डे वर्क किया है तो हमें यहाँ पे हाफ सिलेक्ट करनी है। अगर कोई एब्सेंट है तो हमें एब्सेंट लिख लेना है। इसी तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पर आप पूरा सिलेक्ट करते जाना है और इस तरीके से हमें प्रेजेंट एब्सेंट जो भी है सिलेक्ट करना है। फॉर एग्जाम्पल सेबती एब्सेंट है तो हमें बस यहाँ एब्सेंट लिख लेना है। अगर आप चाहते हैं रिमार्क्स में लिखना कि क्या रीजन उन्होंने दिया है वो भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं।
बस ये इतना सिंपल है। उसके बाद आप देख सकते हैं जो वीकली के स्टाफ वीकली के अंडर में आते हैं, हमें वीक में वीकली एंट्री करनी है। जो मंथली के अंडर में आते हैं, हमें मंथली एंट्री करनी है। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ वीकली एंट्री है, मैंने यहाँ पे कोई भी हमें एक डेट डाल लेना है।
कब तक देख लोगे?
आप देख सकते हैं यहाँ पे सारे ही स्टाफ के नाम आ गए।
ठीक है।
आप देख सकते हैं जो हम वीकली सेटअप करते हैं, ये सैलरी उनको पर डे के हिसाब से हमें यहाँ पे सेटअप करना है। वहाँ पे मंथली में मंथ होगा, वीकली यहाँ पे पर डे होगा। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे 4.5 डेज उन्होंने काम किया है तो 300 के बेसिस पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गया है। बस हमें इस तरीके से किसको कितना रुपया देना है यहाँ पे हमारे पास डिटेल आ गई है। एंटर एंटर करके ऐड कर लेना है। उसके बाद जैसे हमने वीकली एंट्री की सेम वही प्रोसीजर है, हमें मंथली की एंट्री करनी है। आप देख सकते हैं ऑलरेडी यहाँ पे एंट्री की हुई है, मैं इसको डिलीट करके फिर से बता देती हूँ। जैसे कि आज मान लीजिए डेट है आठ तारीख, हमें देना है सैलरी इनको सितंबर मंथ की। थर्टी डेज होती है तो मैंने यहाँ थर्टी लिखी है। आप यहाँ देख सकते हैं सभी का नाम यहाँ पर आ गया है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज आप देख सकते हैं, जो सूर्य मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया था उन्होंने हाफ डे काम की है, उस हिसाब से भी उनका कितना सैलरी बन रहा है यहाँ पर आ जा रहा है। इस तरीके से हमें एंटर एंटर करके ऐड कर लेनी है। अगर किसी का ओवर टाइम है तो आप देख सकते हैं यहाँ थर्टी थ्री आ रही है। अगर किसी ने छुट्टी लिया है तो उस हिसाब से यहाँ पर आ रही है, हाफ डे होगा। और इसी तरीके से हमें बस एंटर एंटर करके ऐड कर लेनी है। तो इसी के साथ हमारा स्टाफ सैलरी एंट्री कंप्लीट होता है। अगर फिर भी कहीं पे भी आपको कुछ भी कंफ्यूजन होती है, आप हमारी टीम के साथ कंटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.